अखरोट एक ड्राइफ फ्रूट्स और स्वादिस नट्स होने के साथ साथ सेहत के लिए फायदे मंद है इसे नट्स की श्रेनी में सबसे उपर रखा गया है क्योंकि ये एंटि आक्सिडेंट से भरपूर है अखरोट की खूबियों और फायदों को देखते हुए ही इसे ब्रेंट फूड का नाम दिया गया है बच्छों से लेकर व्यसकों तक के लिए रोजाना अखरोट का सेवन लाबकारी है आईए जाने अखरोट के फायदे पहला हडियों के लिए हडियों को मजबूती प्रेदान करने के लिए भी अखरोट का सेवन किया जा सकता है दरसल अलफा लिनोलेनिक एसिड यूग खाग पदार्थ के सेवन से हडियों को मजबूती मिलती है और जिन खाग पदार्थ में ये एसिड होता है उनमें अखरोट भी शामिल है इसके अलाबा अख्रोट में केल्शियम और फासफोरस भी पाया जाता है जो हड़ियों में ओस्टियो पोर्वसिस होने से रोकता है साथ ही कॉपर बोन मिनरल डेंसिटी को बनाई रखता है दूसरा मस्तिस्क के लिए अख्रोट मस्तिस्क के लिए अत्यंत लाब दायक है और इसके कारियों में सुधार लाता है अख्रोट में मौजूद ओमेगा-3 फैटी एसिट मस्तिस्क के लिए भी अच्छा होता है ओमेगा-3 फैटी एसिट में सम्रिद भोजन खाने से तंत्रिका तंत्र सुचारू रुप से काम करती है और आपकी यादास्त में सुधार करता है अखरोट स्मरन सक्ति एवं एकागरता को बहतर बनाता है और बुरहापे में निहित कमजोर यादास्त को भी परारस्त करने में सक्षम है ये तरनाव को दूर रखता है एवं मोड में भी सुधार लाता है तीसरा वजन घटाने और मोटापा खतम करने में अखरोट वजन घटाने और मोटापा खतम करने में बेहत कारगार साबित होता है हम सभी जानते हैं कि आज के वक्त में मोटापा या बढ़ता वजन इंसान के लिए सबसे बरी परिशानी बनता जा रहा है अखरोट खाने के लाब वजन कम करने में भी देखे जाते हैं लेकिन सिमित मातरा में करें चौथा पुरुषों के लिए अखरोट के लाब शुक्रानूओं की संख्या में कमी पुरुषों में पाय जानी वाली एक समस्या है जो दुनिया भड के लगभग सभी पुरुषों में देखी जा सकती है अखरोट के सेवन से इस समस्या को दूर क्या जा सकता है रोजाना एक मोठी अकरोट के सेवन से पुरुषों में सुकरानों की संख्या में व्रिधी की जा सकती है तथा पुरुषों की जीवन सक्तिगती शिलता एवं समाने आकरिती में सुधार क्या जा सकता है पाचवा प्रेगनेंसी में प्रेगनेंसी में अख्रोट का सेवन बहुत ही लाबदायक होता है क्योंकि इसमें पाई जाने वाला विटैमिन B कॉम्पलेक्स होने वाले बच्चे के लिए बहुत ही फाइदेमन्द होता है अख्रोट में प्रोटीन पाया जाता है जिससे गर्ववती महिला को उचित मातरा में प्रोटीन प्राप्त हो जाता है छटा रोग प्रतिरोधक छमता बहाने में भी सहायक अख्रोट शरीर की रोग प्रतिरोधक छमता बहाने में भी लाबदायक है दरसल अख्रोट में एंटी आक्सिडेंट्स प्रचूर मातरा में पाए जाते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक छमता बढ़ाते हैं इसलिए शरीर को स्वस्त और चुछ दुरुस्त रखने के लिए साथ ही बीमारियों से लड़ने के काबिल बनाने के लिए अख्रोट हमारी रोजाना की डाइट में शामिल होना चाहिए साथवा स्कीन के लिए अख्रोट में एंटी आक्सिडेंट होता है जो स्वस्त के साथ तवचा के लिए भी काफी लाबदयक होता है एंटी आक्सिडेंट वच्छा में गंदीगी दूर करके आपको चमकदार वच्छा प्रादान करता है आठवा अख्रोट डेल को भी तंदुरूस्त रखने में लावदायक है अख्रोट ह्रेत्य के क्रेत्य को संचालित एवं नियमित करता है और उसमें सुधार भी लाता है अख्रोट में ओमेगा-3 fatty acid अधिक मातरा में पाया जाता है जिसकी वज़ा से ये cardiovascular system के लिए बहुत ही फायदे मन्द होता है ये तो रहे अख्रोट खाने के फायदे अब जानते हैं अख्रोट खाने के नुकसान अख्रोट फायदे तो बहुत है परन्तु इसके फायदों का लाब तभी अच्छे से उठाया जा सकता है जब इसे सही मात्रा में और इसके फायदे और नुकसान को समझ कर लिया जाए एक दिन में पांच से ज़ादा अखरोट खाना सेहत के लिए हानिकारक साबित हो सकता है ये स्वाभाविक रूप से गर्म होता है और जुर छाले जैसे रोगों को बढ़ा सकता है इसका सेवन कफ में भी नहीं करना चाहिए गर्बवती अवस्था में इसका ज़्यादा सेवन करने से वजन में विधी हो सकती है साधारन अवस्था में भी इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए कुछ लोगों को इससे अलर्जी भी हो सकती है अख्रोट खाने के सही तरीक की बात करें तो रात को सोते समय एक गिलास दूद के साथ अख्रोट के दो-तिन टुकरे खाना सबसे आसान तरीका है आप शाम के स्नेक्स के में अख्रोट को भून कर खा सकते हैं आप दूद में एक चमच अख्रोट का पौडर और एक चमच शहर डाल कर पी पी सकते हैं